अस्सलामुअलैकुम, my name is Aqeel Akbar. आज का जो हमारे पास टॉपिक होगा वो होगा exercise three point three. Exercise three point three करने से पहले आपने प्यारे बच्चों क्या करना है, रजिस्टर्स निकालें, कॉपीज़ निकालें, पेंसिल निकालें, बॉल पेन निकालें या पेन निकालें। सबसे पहले आपने क्या करना है, लॉ ऑफ logarithms देखें क्या है। सबसे पहला पहले है आपके पास प्रोडक्ट, then क्या है क्वोशेंट, then क्या है पावर फॉर्म, then क्या है change of base of form. यानी कि logarithms के आपके पास लॉ ऑफ logarithms जो है आपके पास टोटल उसकी चार फॉर्म है। फर्स्ट वन पे क्या है प्रोडक्ट, then क्या है क्वोशेंट, then क्या है पावर, then क्या है चेंज ऑफ बेस। ठीक है, अब सबसे पहला क्या है, ये हमारे पास यूज होंगे एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री में, ये हमारे पास यूज होंगे एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फोर में। सबसे पहला क्या है, लॉग। अगर आपके पास दो वैल्यूज आपस में मल्टीप्लाई हो रही हो तो जब हम इसको, ये हमारे पास अगर क्लोजिंग फॉर्म है, प्रोडक्ट की फॉर्म में अवेलेबल है, तो जब आपने इसको सम या डिफरेंस की फॉर्म में करना है तो आपने इसके साथ क्या लगाना है, log m plus log n। अगर आपके पास log पहले प्रोडक्ट की फॉर्म में पड़ा हुआ है तो आपने जब इसको ओपनिंग फॉर्म में करना है तो log m plus log n क्या कर देंगे, log m plus log n। Multiplication को हम किस में चेंज कर देंगे, प्लस में। मल्टीप्लिकेशन के केस में हमको किस में चेंज कर देंगे, प्लस में, और दोनों ही तरफ में क्या आ जाएगा हमारे पास log। Clear होगी बात। अगर हमारे पास प्रोडक्ट की फॉर्म में है log m plus log n आ जाएगा। अगर हमारे पास क्वोशेंट की फॉर्म में है, ओवर की फॉर्म में है, फ्रैक्शन की फॉर्म में है, तो जब हम इसे सम या डिफरेंस की फॉर्म में चेंज करेंगे तो क्या आएगा, log m minus log n। क्या आएगा हमारे पास, log n minus log n। क्या आएगा हमारे पास, log n minus log m। इसी तरह अगर हमारे पास पावर फॉर्म है तो पावर फॉर्म में को हम किस में चेंज करेंगे, पावर हमारे पास log से पहले आ जाएगी, then log m की बेस a। अगर हमारे पास कोई पावर फॉर्म है तो पावर हमारे पास शुरू में आ जाएगी, then हमारे पास log m base a। ये हमारे पास क्या है, चेंज ऑफ बेस फॉर्म। तो जब हमारे पास log n की बेस a होगी, ये हमारे पास अभी थ्री पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर हम कौन सा यूज करेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर में यूज करेंगे। क्या होगा, log n की base b over log a की बेस b, bases same है आपस में कट जाएंगे तो हमारे पास जो फार्मूला आ जाएगा log n over log a। ये जब हम यूज करेंगे तब हम इसको इंशाल्लाह ताला डिटेल में देखेंगे। अब आपको प्रोडक्ट की फॉर्म, क्वोशेंट की फॉर्म, पावर की फॉर्म, इसमें आपको सिर्फ पांच मिनट आप मेरी वीडियो को करें स्टॉप और इसको याद करें कि log m into n is equal to sum या प्रोडक्ट की फॉर्म में हम क्या लिखेंगे, log m plus log n। Quotient की फॉर्म में क्या लिखेंगे, log n m over n, minus की फॉर्म में लिखेंगे log m minus log n। Power की फॉर्म में पावर शुरू में, then log m over sorry a की बेस ए। अब देखें एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, log a multiply by b, log a multiply by b, log a multiply by b, log a multiply by b। ये हमारे पास अब प्रोडक्ट की फॉर्म में है। जब हम इसको प्रोडक्ट की फॉर्म को हमने किस में करना है, उन्होंने कहा write the following into sum और डिफरेंस। सम का मतलब क्या है, जमा, और डिफरेंस का मतलब क्या है हमारे पास, माइनस या नेगेटिव। देखें अब इस मल्टीप्लीकेशन को केस में हमने प्रोडक्ट की फॉर्म को हमने किस में लिखना है, सम की केस में। तो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, सोल्यूशन। सोल्यूशन के बाद लिखें log a multiply by b। ये हमारे पास कौन सी फॉर्म में है, प्रोडक्ट की फॉर्म में है। जब हम इसको सम या डिफरेंस की फॉर्म में लिखेंगे तो हम क्या लिखेंगे, log a plus को हम किस में चेंज कर देंगे, सॉरी मल्टीप्लिकेशन को हम किस में चेंज कर देंगे, प्लस में, और इधर क्या आ जाएगा log b। ये हमारे पास सिंप्लीफाइड आंसर आ गया। अब अगर हमारे पास कोई क्वोशेंट की फॉर्म पड़ी हुई है, ओवर की फॉर्म पड़ी हुई है, फ्रैक्शन की फॉर्म पड़ी हुई है, तो इस डिवाइड को हम किस में चेंज कर देंगे, माइनस में। तो हमारे पास सबसे पहले क्या लिखेंगे, सोल्यूशन। सोल्यूशन के बाद क्या आएगा, log fifteen point two over thirty point five। अब इसको हम जब क्वोशेंट की फॉर्म में लिखेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, क्वोशेंट को हम माइनस में चेंज कर देंगे, log fifteen point two, इस क्वोशेंट को आपने किस में चेंज कर देना है, माइनस में, और दोनों तरफ आपने क्या लगा देना है, log। ये हमारे पास सिंप्लीफाइड आंसर आ गया, ठीक है। अब देखें यहाँ पे प्रोडक्ट की भी है, यहाँ पे क्वोशेंट भी है, यहाँ पे हमारे पास प्रोडक्ट की फॉर्म भी पड़ी हुई है, यहाँ पे हमारे पास क्वोशेंट की फॉर्म भी पड़ी हुई है। सबसे पहले आप क्या लिखें, सोल्यूशन। सोल्यूशन के बाद क्या लिखें, log twenty one multiply by five over eight, ठीक है। जब हम log को मल्टीप्लाई अंदर करेंगे तो मल्टीप्लीकेशन चेंज कर देंगे प्लस में और डिवाइड को चेंज कर देंगे माइनस में। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, log twenty one, multiply को हमने किस में चेंज करना था, प्लस में, तो हम log को अंदर मल्टीप्लाई भी करवा देते हैं, log five, clear. अब इसे डिवाइड को हम किस में चेंज करेंगे, माइनस में, तो हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा, log eight. ये हमारे पास सिंप्लीफाइड फॉर्म आ गई। अब देखें अब इसको हम क्या करेंगे, ये हमारे पास कौन सी फॉर्म है, एक्सपोनेंशियल फॉर्म है। ये हमारे पास कौन सी फॉर्म है, पावर फॉर्म है। सबसे पहले इसकी आप पावर बनाएं, पावर क्या होती है, इस रेडिकल के रेडिकल की पावर क्या है, थ्री। जब आप इसको करेंगे सेवन ओवर फिफ्टीन और इधर हम क्या कर देंगे वन ओवर थ्री, ठीक है। अगर तो ये रेडिकल अकेला होता तो क्या था वन ओवर टू, लेकिन रेडिकल की उसने हमें खुद पावर क्या दे दिया थ्री, तो हम इसको जब चेंज करेंगे इस रेडिकल को तो हम क्या कर देंगे वन ओवर थ्री। अब देखें, अब मैंने बोला था कि अगर आपके पास log की किसी फॉर्म में पावर फॉर्म में हो तो हमारे पास क्या हो जाएगा, पावर हमारे पास शुरू में आ जाएगी then log। अब इस वन ओवर थ्री को आप शुरू में ले जाएं, log से पहले लिख दें, इधर क्या हो जाएगा वन ओवर थ्री, log बाद में लिखें log। अब देखें पावर को हमने शिफ्ट किया शुरू में, log seven और इस क्वोशेंट फॉर्म है, क्वोशेंट की फॉर्म को हम किस में चेंज करेंगे, माइनस में, इधर क्या आ जाएगा लॉग फिफ्टीन। अब देखें ये लास्ट वाला क्वेश्चन है, क्या है, पावर को आपने किस में चेंज, सबसे पहले तो आप सॉरी यार यार मुझे लगता है यहाँ पे लॉग आना है, जी आना है, ठीक है। अब इस पावर को सबसे पहले शुरू में चेंज ले जाएं आप, one over three log twenty two, ठीक है, ये क्वोशेंट आगे शुरू हो जाएगा, इधर आ जाएगा माइनस, ठीक है। अब देखें इस पावर को आपने शुरू में लेके जाना था ना, थ्री लॉग क्या आ जाएगा आपके पास फाइव। अगर इस वीडियो की आपको समझ नहीं आई तो आप लोगों ने ये फार्मूले याद नहीं किए, तो बराए मेहरबानी इस फार्मूले को कीजिए पहले याद, then apply कीजिए इन क्वेश्चंस में, इंशाअल्लाह ताला आपका क्वेश्चन नंबर वन सारा का सारा हो जाएगा। यहाँ मुझे दीजिए इजाज़त। अगर आपको हमारे वीडियोस चाहिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे हमारे चैनल maths की दुनिया को, और साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट मिल सके। इसके अलावा अगर आपको हमारी maths की सारी वीडियो चाहिए तो हमारी website maths की दुनिया डॉट कॉम को लाजमी विजिट कीजिएगा। अपना अपने वालिदैन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।